जटा शंकर धाम के अंतरगत ग्राम पंच्याइत बड़ा गाउं में श्री श्री एक हजाराट श्री देवजी मंदिर प्रांगण में चल रही श्रीमद भागवत कथा का तीसरे दिवस में भगवान शिव और पारवती माता का विवा हुआ मत्रा ब्रंदावन धाम से आए पंडित अक्षे क्रश्न शास्त्री ने युवाओं को संदेश देते हुए कहा कि युवाओं को नशामुक्त होना जरूरी है इवन ब्रंदावन धाम से आई बहन दीव शिखा शास्त्री ने बताया कि श्रीमद भागवत कथा में अज माता प परकार की जहांकिया सजाई गए राधे राधे सबसे पहले और दीपसका सास्त्री जी आप के बारे में सुना है आप दिल्ली से नवास करती हैं और अध्यात्मिक प्रभचन तो क्या कारण है समाज को इसका ग्यान देने का फिलाल तुम्हें वरंदावन धावन से आई हूं और रहिवात अध्यात्मिकता की तो सिर्फ सनातन के बारे में बताना चाहते हैं और अध्यात्मिकता का अर्थ होता है कि कैसे हम राम के चरत्रों को इश्रवन करें और उनके अनुकूल हम चल सकें क्यूंकि राम कोई बड़ा श्रूप नहीं है राम के चरत्रों पर वर्ण नाता है कि चरद्र कैशे कारी तो प्रखते हैं इस परकार राम जी अपने माता-पिता से प्राथ गुरुजी से चरण सब्सक्री के लिए वोते हैं प्राथ का लोग कहें रखना हो तो सिर्फ उनका उद्देश इतना है कि शुबह-शुबह-उटके यदि हम अपने माता-पि ताके नख को इस पर्स करते हैं तो हमारा शिखा से लेकर जो मस्तिस्त होता है वह हमारे शुंदर आचार विचार और क्या कारण है जो आपने प्रवचन साइड चुनी जैसे कई हुआ हैं अलगलग छेत्रों में जॉब तुकानदारी कहीं ओफिस में काम करते हैं लेकर आपक का करने कि कथा करने चाहिए कि क्यूद्यी में करने मदा से बैड़ता या जरूर म क्या आज घ्बाधाबरन बनता है जरूरी नहीं कि इसे बिजनेस बनाएं तो पैसे ही मिलें जी और क्या आज भागवत में बताया गया है आज स्रीमत भागवत में हमारे कि देखो शादियां तो सब के हुएं राम जी की भी हुएं लेकिन जो सिप जी की माँ पारवती के शाथ विबाह का वरिन है वो अतुल्य और क्या देना चाहती है आप ग्राम बाश्यों को समाज को भागवत कथा और प्रवचन के माध्यम से जटा शंकर धाम से निले इस्तिवारी की रेपोर्ट